International cricket council ICC ने टेस्ट प्लेयर्स की नई रैंकिंग जारी कर दी। Test batting ranking में इंग्लैंड के जो रूट की पहली पोजीशन बरकरार है, जबकि न्यूजीलैंड के कीन विलियमसन का दूसरा नंबर है। इंग्लैंड के हैरी ब्रूक तीसरे, जबकि भारत के ऋषभ पंत तीन दर्जे तरक्की के बाद छठे नंबर पर आ गए। विराट कोहली एक दर्जे तनजुली के बाद आठ और Babar Azam चार दर्जे तनजुली के बाद उन्नीस नंबर पर चले गए हैं। श्रीलंका के कमिंदो मेंडिस एक दर्जे तरक्की के बाद दस ओ जबकि इंग्लैंड के बैन डिक्ट तीन दर्जे तरक्की के बाद ग्यारह ओ नंबर पर आ गए हैं। सलमान अली आगा आठ दर्जे तरक्की के बाद चौदह ओ और न्यूजीलैंड के राचिन रविंद्रा छत्तीस दर्जे तरक्की के बाद अट्ठारह ओ नंबर पर आ गए हैं। दूसरी जानिब वन डे batting ranking में Babar Azam की पहली पोजीशन बरकरार है। रोहित शर्मा, शुभमन गिल और विराट कोहली की बदस्तूर दूसरी, तीसरी और चौथी पोजीशन है। pakistan के फ़खर जमान की रैंकिंग में नौ पोजीशन है। वन डे बॉलिंग रैंकिंग में जनूबी अफ्रीका के केशव महाराज की पहली पोजीशन बरकरार है, राशिद खान की दूसरी और कुलदीप यादव की तीसरी पोजीशन है। टॉप तीन बॉलर्स में pakistan के शाहीन आफरीदी सात पोजीशन पर विराजमान है। वन डे की ऑलराउंड रैंकिंग में अफगानिस्तान के मोहम्मद नबी की पहली पोजीशन बरकरार है, जबकि सिकंदर रजा दूसरे और ग्लेन मैक्सवेल की तीसरी पोजीशन है।